नमस्कार, मैं हूं शुभे और आप देख रहे हैं News4Nation. बेशक पंचायत चुनाव दलीय आधार पर नहीं होगा, लेकिन इन सब के बीच अगर राजद की रणनीति की बात की जाए तो वो वार्ड से लेकर जिला पंचायत तक अपने कार्यकर्ताओं को उम्मीदवार बनाएंगे और साथ ही साथ उन्हें जिताने की हर संभव प्रयास उनकी तरफ से की जाएगी। इतना ही नहीं, संगठन पूरी तरह से उनके साथ मजबूती के साथ खड़ा होगा। इसके अलावा पंचायत चुनाव को लेकर राजद की क्या रणनीति है, किस तरीके से वो अपने प्रत्याशियों को उतारेंगे और उन्हें पूरी मजबूती प्रदान करेंगे, आपको बताते हैं। पंचायत चुनाव दलीय आधार पर नहीं होने जा रहा, लेकिन पंचायत चुनाव में इस बार राजद पहले की तुलना में अधिक ताकत लगाएगा। राजद की रणनीति है कि वार्ड से लेकर जिला पंचायत तक पार्टी कार्यकर्ताओं को मैदान में उतारा जाएगा और उन्हें जिताने के लिए संगठन पूरी मदद करेगा। करीब सत्तर लाख कार्यकर्ताओं वाली पार्टी राजद इस बार पंचायती राज संस्थाओं पर पकड़ बनाने की दिशा में यह कदम उठाने जा रही है। सूत्रों के मुताबिक पार्टी जल्दी ही इस बारे में औपचारिक तौर पर हिदायत जारी करने जा रही है कि प्रत्याशी बनते समय पार्टी कैडर आपस में ही ना टकरा जाए। हिदायत में कहा जाएगा कि आपसी समझ के आधार पर पंचायत चुनाव में भागीदारी करें। पंचायत चुनाव के मद्देनजर राजद अपनी बूथ कमेटियों को पुनर्गठित करने जा रहा है। यही काम प्रखंड स्तर पर किया जा रहा है। पार्टी का दावा है कि पिछले पंचायत चुनाव में अधिकतर पंचायती राज संस्थाओं पर कब्जा रहा है। हालांकि इस बार पार्टी चुनाव जीतने के लिए हर संभव कदम उठाने जा रही है। उल्लेखनीय है कि राजद पंचायती राज प्रकोष्ठ को एक बार फिर पुनर्गठित करने जा रहा है। इस संदर्भ में पार्टी जल्दी ही घोषणा करेगी। सियासी जानकारों के मुताबिक पंचायत चुनाव में राजद के कार्यकर्ताओं का सीधा मुकाबला भाजपा की विचारधारा मानने वाले प्रत्याशियों से होगा। दरअसल यह दोनों ही पार्टियां ऐसी है जिनके कैडर का विस्तार पूरे प्रदेश में है। राजद के वरिष्ठ प्रदेश प्रवक्ता चितरंजन गगन ने बताया कि बेशक पंचायत चुनाव दलीय आधार पर नहीं होंगे, लेकिन राजद की रणनीति होगी कि अधिक से अधिक पंचायती राज संस्थाओं पर उसके कार्यकर्ता चुनाव जीते। पिछले चुनाव में हमने अधिकतर पद जीते थे। हालांकि पार्टी यह सुनिश्चित करेगी कि इस चुनाव में पार्टी के कार्यकर्ताओं का आपस में किसी तरह का टकराव ना हो। तो पंचायत चुनाव को लेकर राजद की रणनीति है कि अधिक से अधिक पंचायती राज विभागों पर उनके कार्यकर्ताओं की पकड़ हो, वो ही जीत कर आए। हालांकि ये भी प्रयास किए जाएंगे कि किसी भी तरीके से कार्यकर्ताओं में आपस में टकराव ना हो। आपको बता दें कि पंचायत चुनाव को लेकर राज्य निर्वाचन आयोग की तरफ से लगातार तैयारियां की जा रही है। आए दिन नए नए दिशा निर्देश दिए जा रहे हैं। इन सब के बीच बताया ये जा रहा है कि दस चरणों में पंचायत चुनाव संपन्न कराए जाएंगे। रिजल्ट की घोषणा भी चरणबद्ध तरीके से होगी। और इतना ही नहीं, पहली दफे बिहारवासी ईवीएम के माध्यम से अपने मताधिकार का प्रयोग करेंगे। फिलहाल के लिए इतना ही। ऐसे ही अपडेट्स के लिए आप हमारे साथ बने रहिए और देखते रहिए News4Nation. नमस्कार।